दोस्तों, वेदों पर प्रश्न उठा है और ये सोचा जा रहा है कि हमेशा की तरह जैसे इनके गुरु घंटाल कोई भी सवाल उठाकर चुपचाप निकल जाते थे और कोई भी जवाब देने वाला नहीं होता था, वैसा ही अब हो जाएगा, परंतु अब ऐसा नहीं होगा। प्रश्न किया गया है कि अथर्ववेद के कांड नंबर 12 सूत्र बोल रहे हैं, वो सूक्त है, तो बोलने की तमीज़ नहीं है और आए हैं प्रश्न लेकर। तो ये सूक्त 5 है और इसका मंत्र संख्या 62। कहा जा रहा है कि लिखा है कि वेद निंदक का नाश कर डाल, उसको चीर डाल, फाड़ डाल, जला दे, फूंक दे, भस्म कर दे। अब देखो, वेद ने तो ऐसा कहा है, वैसा कहा है और भी अन्य अन्य बहुत सारी बातें एक मंत्र कह के और बताया जा रहा है कि किस प्रकार से वेद को ना मानने वाले को चीरने, फाड़ने, काटने, फूंकने की बात कही जा रही है। जहालत की हद उस समय होती है कि जब ये कहा जाता है कि चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, बहुत सारे देशों में जो वेद को नहीं मानते तो क्या उनको चीरना फाड़ने के लिए वेद आज्ञा देता है? ना मानने वाले को निंदक की कोटि में रखा जा रहा है। मैं इन ढक्कनों से कह देना चाहता हूँ और ये मैं सख्त शब्दों का प्रयोग इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये इसी के लायक हैं, क्योंकि ये नहीं समझ रहे इस बात को, या फिर समझते हुए, जानते हुए, बूझते हुए, क्योंकि इनके गुरु घंटाल तो यही कहते हैं कि वेद जो है वो ईश्वरीय वाणी है और प्रथम संदेश है, लेकिन उसको भी अपनी नापाक बुद्धि के अनुसार नापाक करने की कोशिश करने वाले लोगों को मैं इससे बेहतर और कुछ नहीं कह सकता। ढक्कन इसलिए क्योंकि उनकी बुद्धि पूरी तरीके से बंद हो जाती है जब ये ढक्कन अपने सर पे लगा लेते हैं, तो बुद्धि के अंदर जो प्रकाश जाने योग्य था वो भी नहीं जा पाता है। यदि हम बात करें कि क्या कोई इनकार करने वाला या ना मानने वाला वेद निंदक हो जाता है, तो कहीं पर भी वेद इस प्रकार की बात नहीं करता है। ये जो थ्योरी है ये Islam की है। ना मानने वाला, हमने पिछले बहुत सारे ऑडियो क्लिप्स में भी मुसलमानों के द्वारा, चाहे वो सलमान फैज़ान किसी की भी हो, उन्होंने कहा कि जो ना मानने वाला है वो काफिर है। और प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, जितने भी इस्लामिक देश हैं, इन ढक्कनों के भाईचारे वाले लोग कहते हैं कि हमारे 57 देश हैं। उन 57 देशों में आप जाकर देख लीजिए कि ईश निंदा का क्या न्याय किया जाता है। यदि किसी ने ईश निंदा कर दी तो उसके साथ में क्या किया जाता है। और यदि भारत में कोई भी वेदों के ऊपर प्रश्न उठाता है तो उसके साथ में क्या न्याय किया जाता है? कोई भी होगा, आर्य समाजी ही अधिकतर आते हैं, उसका जवाब देते हैं। कहीं से लेके कहीं तक न्याय पद्धति में ऐसा कुछ भी नहीं है। ईश निंदा हो, चाहे इनकार करने वाला हो, चाहे ना मानने वाला हो, उसको निंदक माना गया है Islam में। लेकिन ये अपनी थ्योरी हम पर गढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और यही इनका सबसे बड़ा दिमागी दिवालियापन सिद्ध होता है। दूसरी बात पर आते हैं कि आखिरकार वेदों में है क्या। वेदों में ये नहीं है कि भाई ये किताब रखी हुई है, इसको ना मानने वाले को चीर डाल फाड़ डाल। इन लोगों को भी पता है कि वेदों में डूज एंड डोंट्स लिखे हुए हैं। तो डूज एंड डोंट्स जब इसमें बता दिया गया है कि मनुष्य को क्या करने योग्य है, क्या आपको पता है कि इस टोटल जो चार वेद हैं उनमें कितने मंत्र हैं और आपने कितने मंत्रों का उदाहरण देकर के समझाया? मैं कुरान पर आऊँगा, लेकिन मैं उससे पहले कुछ प्रश्न कर लेना चाहता हूँ। और जो हमारे हिंदू भाई हैं जो वेद आदि पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा उद्यत रहते हैं, उनसे भी मैं कहना चाहूँगा कि ये लोग ये लोग निंदक होकर भी हमारी कितनी सहायता कर रहे हैं, उस बात को आप समझिए। हमारे ऊपर जितने प्रश्न उठेंगे उतना अच्छा है, क्योंकि हम उनका क्लियरिटी के साथ में जवाब दे पाएंगे। इन्होंने कहा बासठवें मंत्र में ऐसा लिखा हुआ है, ऐसा नहीं है कि इन्होंने ऊपर नहीं पढ़ा होगा, लेकिन क्योंकि बदनाम करना है। आइए ऊपर क्या लिखा हुआ है, हम फिफ्टी नाइन्थवा सूत्र पढ़ते हैं इसी सूक्त का, इसी कांड का। जो मनुष्य अज्ञानी होकर वेद विरुद्ध कुकर्म करे उसको विद्वान लोग पूरा दंड देवें। अब कुकर्म क्या होता है, कोई मुसलमान भी जानता है, ईसाई भी जानता है, सब जानते हैं। सिर्फ दुर्बुद्धि ढक्कन लोग नहीं जानते हैं कि कुकर्म क्या होता है। जब इसमें बता दिया गया है कि अच्छे काम क्या हैं और गलत क्या हैं और किस प्रकार से हमको समाज में रहना चाहिए, तो जब साफ लफ्ज़ों में लिखा है कि वेद विरुद्ध यानी कि जो नियम हैं, नियमों के विरुद्ध कुकर्म करने वाले व्यक्ति को दंड देना चाहिए। कौन नहीं देता है दंड? कौन नहीं देता है दंड? यदि कोई कुकर्म करे तो कौन दंड नहीं देना चाहेगा? क्या सत्तावन के सत्तावन देशों में कुकर्म की कोई दंड व्यवस्था नहीं है? ढक्कन लोग बताएं। क्या भारतीय संविधान में है या नहीं है? ढक्कन लोग बताएं। अब प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, एक हाथ में कुरान है, दूसरे में गन है। अब मुझे बताइए ये काम जो है कौन कर रहे हैं? पूरा नाला है, नाले के ऊपर डाल डाल के गर्दनें रेती जा रही हैं, किसके नाम पर, कौन सी किताब के नाम पर, आप भी जानते हैं। क्या कभी आपने ये पुस्तक किसी भी व्यक्ति के हाथ में, सैकड़ों देश हैं इस धरती के ऊपर, किसी व्यक्ति के हाथ में ये पुस्तक और दूसरे में हथियार देखा है? नहीं देखा होगा। प्रत्यक्षम किम प्रमाणम।
यहाँ से ये बात सिद्ध होती है और इन ढक्कन लोगों की दुर्बुद्धि भी यहाँ से स्पष्ट सामने आती है। इसके साथ ही साथ अगले जो सूत्र है उसमें क्या लिखा है, जो मनुष्य बलवती वेदवाणी के विरुद्ध आचरण करे उसको यथावत दंड मिले, यथावत दंड मिले। अब न्याय की बात इनके पास में है नहीं, तो अब ये तो यही कहेंगे। आगे मैं आऊँगा जब कुरान पर, तब मैं आपको बताऊँगा। अगले सूत्र में यानी कि सिक्सटी फर्स्ट में क्या लिखा है, वेद विरुद्ध वेद विरोधी दुराचारी पुरुष को न्याय व्यवस्था से जलाकर भस्म कर डालना चाहिए, कर डाले। अब आगे देखते हैं और क्या लिखा हुआ है। राजा को उचित है कि वेद व्यवस्था के अनुसार अधर्मी वेद विरोधियों को दूर कारागार में रखे। आगे क्या लिखा हुआ है, वेदानुयायी धर्मात्मा राजा वेद विरोधी दुष्टाचार्यों को प्रचंड दंड देवे। वेद क्या है? वेद हमारा संविधान है। संविधान के विरुद्ध कुकर्म करने वाले व्यक्ति को सजा देनी चाहिए। अब जरा कुरान पर आ जाते हैं। इन्होंने कहा कि अनफाल और अत्तौबा ये जो हैं वो युद्ध के दौरान आए। अब इसमें दो चीज़ें इनको स्पष्ट करनी पड़ेंगी कि पहला, अल्लाह का पैगाम सारे इंसानों के नाम जब ऊपर लिखा गया है, तो ये जो दो पूरे के पूरे चैप्टर हैं, ये दो के दो जब आए ही युद्ध के दौरान थे और युद्ध के विषय में लिखे गए थे, और वहाँ पर कोई हिंदू वैदिक सनातन धर्मी नहीं था। ये तो बता दिया कि वहाँ पर कोई भी हिंदू वैदिक सनातनी नहीं था, लेकिन ये नहीं बताया गया कि कौन था। मैं बताता हूँ कि कौन था। वहाँ मुसलमान भी थे अलग अलग किस्म के, जिनको ये कहते हैं कि वो तो सृष्टि के आरंभ से ही मुसलमान थे। अब वो मुसलमान उस समय पर किस रूप में थे? वो ईसाइयों के रूप में थे और वो यहूदियों के रूप में थे। और ये पुस्तक ये पुस्तक खुले लफ्ज़ों में कहती है, मैं नहीं कह रहा हूँ, खुले लफ्ज़ों में ईसाइयों यहूदियों का नाम लिखती है। अब आप मुझे ये बताइए कि कोई क्षणिक एक देशकाल परिस्थिति में कोई चैप्टर्स लिखे गए, और वो चैप्टर्स ही नहीं है, उसके बाद में भी बहुत सारी ऐसी आयतें हैं जिसको हम मंत्र कहते हैं, श्लोक कहते हैं, ऐसा ही कुछ आयतें होते हैं, मैं थोड़ा सरल करके बता रहा हूँ, वैसा कुछ है। जब वो उस देश काल परिस्थिति में आए तो आज उनका क्या काम है? और यदि ये पूरी की पूरी अल्लाह का पैगाम सारे इंसानों के नाम है तो उसको फॉलो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? उसमें काफिर लिखा गया है, उसमें मुशरिक लिखा गया है, अब उसमें मुनाफिक लिखा गया है। यदि उनकी डिटेल में जाएं तो काफिर कौन? या तो आप बताएं कि काफिर थे उस समय के यहूदी, उस समय के ईसाई। जब उस समय के वालों को मारने के लिए, काटने के लिए कहा गया था, तो आज इस पुस्तक में वो शब्द क्या कर रहे हैं?
और यदि आज भी कर रहे हैं तो उसको कौन फॉलो नहीं करता? जब एक हाथ में पुस्तक और दूसरे हाथ में गन ली जाती है, गला रेता जाता है, बम से उड़ाया जाता है, तो क्यों ना माना जाए कि इस पुस्तक को आज भी फॉलो किया जा रहा है। दूसरी बात, जब वो समय देशकाल परिस्थिति के अनुसार ही उतरी थी तो इसका मतलब ये पुस्तक सार्वकालिक नहीं है। सार्वकालिक नहीं है तो इसका मतलब ये क्या है, एक देश काल परिस्थिति का उस समय का बनाया हुआ नियम है। क्या अल्लाह को यही काम रह गया कि वो एक युद्ध, जिसको बद्र का युद्ध कहा गया है, उस युद्ध के लिए ही केवल उसने उपदेश किया और केवल एक क्षेत्र विशेष के एक छोटे से युद्ध को जीतने जिताने के लिए, जोश भरने के लिए, नियम कायदे कानून बनाने के लिए ही पूरी की पूरी कायनात को छोड़ करके अल्लाह को यही केवल काम रह गया कि वो केवल और केवल एक युद्ध के लिए ही अपनी संपूर्ण ऊर्जा लगा दे? या तो ये सार्वकालिक पुस्तक नहीं है, और यदि सार्वकालिक है तो ये जितना खून खराबा हो रहा है वो इन्हीं सब पुस्तकों के आधार पर हो रहा है। और साथ ही साथ ये भी सिद्ध होता है कि ये पुस्तक सार्वभौमिक भी नहीं है, क्योंकि एक क्षेत्र विशेष के लिए यदि अल्लाह उसके लिए आदेश करता है, बताता है और पूरे के पूरे दो चैप्टर उतरवाता है, तो वो एक देशकाल परिस्थिति के लिए है, एक छोटे से देश के लिए है, वो सार्वभौमिक नहीं है, सार्वकालिक नहीं है। और इससे ये भी सिद्ध हो जाएगा कि अल्लाह को कोई और कार्य नहीं है और वो कहीं ना कहीं मैसेंजर से छोटा है जो मैसेंजर के लिए काम कर रहा है। तो प्रश्न ये भी उठेगा, इन्हीं लोगों के प्रश्नों में से ये प्रश्न उठेगा कि अल्लाह बड़ा है या उसका मैसेंजर बड़ा है, जिसके लिए कि अल्लाह खुद सारे काम धाम छोड़ के एक छोटे से काम के लिए लगा पड़ा है। यदि ये कहो कि इस काम के होने के बाद, इस युद्ध के होने के बाद में ही यहाँ पर पूर्णतया अल्लाह का शासन हो जाता, वो क्या हो पाया? क्या अभी तक वो हो पाया या भविष्य में उसके हो पाने की कोई संभावना है? वैसा भी कुछ नहीं है। ये आपको स्वीकार करना पड़ेगा। इसके अलावा आपके पास में दूसरा कोई रास्ता ही नहीं है। अब बात करते हैं, इन्होंने कहा कि वो जो पुस्तकें हैं, वो जो चैप्टर्स हैं वो आए और इन्होंने उसके पीछे एक दिया तर्क के नॉन इस्लामिक वेबसाइट। मैं आपको बता दूं कि विकीपीडिया, बेवकूफ़ बनाने की कोशिश मत करो। हाँ, मदरसे वालों को आप बेवकूफ़ बना सकते हैं। विकीपीडिया का कोई जो मालिक है वो ये सारी चीज़ें नहीं लिखता है।
आप और हम लोग ही उसमें लिखते हैं, एडिट करते हैं। यदि आप उसमें जाएंगे और अनफाल को उसमें खोजेंगे तो वहाँ सारी आयतें लिखी हुई हैं। विकिपीडिया नॉन इस्लामिक है, कौन है करने वाला, उसने सारी आयतें लिखी हैं। क्या? दूसरा, अत-तौबा। अत-तौबा की जो स्क्रीनशॉट दिखाई है वो अच्छा किया दिखाई है। मैं पूरा लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ और आप नीचे देखेंगे कि उसकी विवादित आयतें भी हैं, उनके ऊपर जहाँ ऑब्जेक्शन किया गया है वो भी आपको मिल जाएगा। तीसरी बात, ये कह रहे हैं कि हमारी कुरान में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, वैसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। मैं हज़ार बार ये बात गिनवा चुका हूँ और पिछली वीडियोस में भी मैं बता चुका हूँ कि कहाँ कहाँ नॉन इस्लामिक को मारने के लिए कहा गया है। यहाँ क्या कहा गया है वेद में, यानी कि जो डूज एंड डोंट्स आपको बता दिए गए हैं, यदि यदि उनके खिलाफ कोई जाता है तो राजा ऐसी व्यवस्था करे। लेकिन कुरान में राजा ऐसी व्यवस्था करे नहीं कहा गया है, बल्कि प्रत्येक मोमीन को, प्रत्येक मोहम्मदी को उसकी खुली छूट है, वो किसी को भी ये अपनी तरफ से, किताब की तरफ से न्याय दे सकता है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, किताब कह रही है। वेद सीधे कहता है कि राजाज्ञा के बिना कोई भी ऐसा कार्य ना हो, राजा ऐसी व्यवस्था करे, राजा वैसी व्यवस्था करे। दूसरी चीज़, दशकों में उतरने वाली जो पुस्तक है उसका ज्ञान कितनी बार बदला, हम इसके ऊपर पहले भी बता चुके हैं। एक पल में ही ईश्वरीय ज्ञान उतरता है, ना कि उसको सोचने समझने और अपनी ही कही हुई बातों के विपरीत जाने में दशकों लगते हैं। ये सबसे बड़ा पॉइंट है जो आज का तर्कशील युवान समझता है। बाकी आपने पिछली वीडियोस देख ही रखी हैं। वही है जिसने अपने रसूल को मार्गदर्शन के लिए सत्य धर्म के साथ भेजा है ताकि उसे तमाम दीन पर प्रभावी कर दे, चाहे मुशरिकों को बुरा लगे या अच्छा लगे। नौ तैंतीस, यानी कि तमाम दीन जो हैं उनको सबको प्रभावी करना है, चाहे मुशरिकों को अच्छा लगे या बुरा लगे। नौ तैंतीस, मुशरिक तो अभी भी हैं, काफिर अभी भी हैं, इनकार करने वाले अभी भी हैं आपकी भाषा में। तो अभी क्या ये लड़ाई रुक सकती है? ना रुक रही है, और प्रत्यक्ष देखें तो भी नहीं रुक पाई है। वही है जिसने अपने रसूल को मार्गदर्शन और सत्य धर्म के साथ भेजा ताकि उसे पूरे के पूरे धर्म पर प्रभुत्व प्रदान कर दे, यद्यपि बहुदेववादियों को अप्रिय ही लगे। इकसठ नौ, पृष्ठ नंबर पाँच सौ सात। अब यानी कि बहुदेववादियों को, यानी कि जो अलग-अलग लोगों की जो विचारधारा है उनको मानने वालों को भले ही बुरा लगे, लेकिन आप ये काम करते रहें। अब मुझे ये बताइए कि क्या जापान में, क्या ऑस्ट्रेलिया में, क्या अमेरिका में लोग अल्लाह को मानते हैं? नहीं मानते हैं। और कुरान साफ लफ्ज़ों में कहता है कि युद्ध जारी रहे जब तक फितना शेष न रह जाए।
वेद ऐसा नहीं कहता, वेद डूज एंड डोंट्स की बात करता है, लेकिन ढक्कन बुद्धि उस चीज़ को घुमा फिरा करके बता देते हैं। जो अल्लाह के अतिरिक्त कोई और दीन तलब करेगा तो उसकी ओर से कुछ भी स्वीकार न किया जाएगा और आखिरत में वह टोटा उठाने वाला होगा। तीन पिचासी ये कह रहे थे कि आठ और नौ में कहा गया है या तीन में भी कहा गया है। वो अल्लाह से हटकर बस कुछ देवियों को पुकारते हैं और वे तो बस सरकश शैतान को पुकारते हैं। यानी कि जितने भी अल्लाह के अलावा, यानी कि इस्लाम के अलावा जो दूसरे मानने वाले हैं, वो सब के सब के जितने भी पूजनीय हैं उन सब को वो क्या कह रहे हैं चार एक सौ सत्रह में कि वो शैतानों को पूज रहे हैं। अर्थात अब अन्य जो मतावलंबी हैं वो समझ जाएं कि आपके विषय में इस्लाम का चार एक सौ सत्रह क्या कह रहा है। मैं नहीं कह रहा हूँ, ये वो पुस्तक की ये वाली आयत कह रही है कि जो आप पूजते हैं वो शैतान को पूज रहे हैं। अब इनसे पूछा जाना चाहिए कि माले गनीमत क्या होता है, जिसका कई बार जिक्र आया है कि माले गनीमत जो है उसमें से एक हिस्सा अल्लाह का है और एक हिस्सा नबी का है। और वो माले गनीमत क्या है, ढक्कन लोग उसका जवाब दें। वेद अच्छी तरीके से ये बताता है कि मनुष्य को मनुष्य के साथ में किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए, लेकिन जो मानव है केवल उसके साथ में, दानव के साथ में क्या व्यवहार करना चाहिए यदि कोई कुकर्मी हो तो, वो साफ लफ्ज़ों में बताया गया है। यदि वो अपना भाई भी हो तो भी उसके साथ में व्यवहार न्यायपूर्ण ही किया जाना चाहिए, ना कि भाई का रिश्ता देखते हुए। दूसरी ओर मोमिनों में कई सारी ऐसी आयतें हैं जहां साफ लफ्ज़ों में कहा जाता है कि यदि वो तुम्हारा भाई है, मोमीन है, ईमान वाला है और अल्लाह को मानने वाला है तो उसको कभी भी परेशान ना किया जाए। केवल और केवल, केवल और केवल काफिरों को घेरो, उनके पोर पोर पर वार करो, ये गंद मचाया जाता है। अब पूरी पुस्तकों का पूरा विवेचन मैंने आप लोगों के सामने कर दिया है। एक पुस्तक है जो स्थिति विशेष देश काल परिस्थिति के अंतराल में धीरे धीरे लिखी गई। अब वो लिखी गई किस तरीके से है कि मतलब अपने लोगों के अंदर जज्बा भरने के लिए स्वयं से लिखी गई है या कैसे लिखी गई है, और क्या ईश्वरीय ज्ञान, क्या ईश्वरीय ज्ञान कोई ट्यूबलाइट है कि धीरे धीरे फड़क फड़क के तब आपके सामने प्रस्तुत होगा, या उसका जितना भी वृद्ध ज्ञान है वो एक साथ प्रस्तुत होगा। आप सभी स्वयं में भी विवेकवान हैं, बुद्धिमान हैं, स्वयं के विवेक से इस बात का विवेचन करें और ऐसे लोगों को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए स्वयं भी प्रेरणा को प्राप्त होकर वीडियोस आदि, आर्टिकल्स आदि बनाया करें। तो इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।